सिविल लाइन धानव शेत्र में मेडिकल व्यापारियों के साथ हुई लूट की घटना का पुलिस दे खुलासा किया है चाल लूटेरे गिरफतार किये गए लूटी हुई पिस्टल, एक आवाय तमंचा, दो कार्टू से एक चाको भी बरामद हुआ लूट की घटना को अंजाम देने के लिए कोटवाली शेत्र से चुराएगे इस कुटी भी बरामद हुई मेडिकल व्यापारी की दुकान में काम कर चुका पुराना नौकर ही लूटेरा निकला एससपी जै प्रकाश सिंग के निर्देश पर एसपी सिटी कपिल देव सिंग के नेतित में सीओ सिटी अमित कुमार, इंस्पेक्टर एसोजी, इंस्पेक्टर सेर्विलैंस रमेश सिंग, इंस्पेक्टर सेविल लाइन सुधीर कुमार ने घटना का खुलासा किया SSP ने घटना का खुलासा करने वाली टीमों को 10-10,000 रुपए के पुरिसकार Medical Association ने 20,000 रुपए का पुरिसकार देने की घोशना की व्यापार मंडल ने सम्मानित किया रात तीन जन्वरी 2022 को रात में एक सूजना मिली कि गिर्राज Medical Store के दो सगे भाईयों के साथ जस्वन नगर रोट पर घटना हुई है इस सूजना पर मौके पर CEO City ताना सिविल नाइस की फोस गई तो घटना के बारे में पता लगा कि ये अपना Medical Store बंद करके संजी उतिवारी ये छोटे भाई है वो आठ सवा आठ बजे के करीब जा रहे थे जब ये नस्नल हाइवे पर पहुंचे हैं तो पीछे से स्कूटी सवार दो लड़के इनके सर पर किसी डंडे या लोहे के राट से बार की है इन्हों ने अपनी मोटर साइकल की स्पीड आगे बढ़ाई कुछ दूर तक उन लोगों ने पीछा किया इसके बादे इस पीड आगे बढ़ा करके चले जए यस्वन नगर में जाकर इन्हों ने अपना ट्रीट्मेंट कराया बीस-पचीस मिनट बाद इनके बड़े भाई मेटकल इस्टोर बंद करते जा रहते और सेम घटना उनके साथ भी घटित हुई उस घटना में जो इसकूटी सवार था उसने जो एपलेड रोले की राट से उस पे इनके सरप्रवार किया और जब वो गाड़ी से नहीं गिरे तो जो इसकूटी चला रहा था उसने पैर से धक्का मारा और इसके बाद वहां कि पूरी घटना वहां के सीसी टीवी पूटेज में कवर हो गया था जब घटना के अनावारण के लिए हमारी सोजी टीम ठाने की पोर्स और सर्विलांस टीम लगी तो कई चीज उसमें निगल करके आया और कल मुक्विर की सूजना के बा बेड़ भी पुलिस के साथ इन लोगों ने किया है जिसका मुकर्मा लिटा जा रहा है और इसमें इनके पास जो बरामदगी हुई है उसमें एक पिश्टल है 32 बोर जो लूटी हुई थी दो खोखा कार्तूर 32 बोर और दो जिंदा कार्तूर 32 बोर का बरामद हुआ है जो कि पूरी घटना करम में जो पाया गया है घटना करने वाले नई उमर के लड़के हैं जो 18 लेकर के 25 साल तके हैं इसमें से एक लड़का जो है इनके मेडिकल इस्टोर पर 5-6 साल पाले काम कर चुका था जो दो महीने बाद उसको अटा दिये थे किसी कारण से इनके दुकान के सामने बाहर राता था उसमें से मुख्विरी की गई कि सो मार के दिने जो है पैसा लेकर के जाते हैं इसी चक्